अस्सलाम दोस्तों, मेरा नाम Syed Aun है, आप मेरे डिजिटल चैनल्स देख रहे हैं। Ethereum मार्केट आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। नॉर्मली bitcoin मार्केट से रिलेटेड रेगुलर अपडेट मैं आपके लिए लेके आता हूँ, लेकिन Ethereum भी एक बहुत बड़ी crypto currency है, बहुत बड़ी मार्केट है कि जिसके ऊपर आज की इस वीडियो में थोड़ी देर में स्क्रीन शेयर करके Ethereum के प्राइस चार्ट पर जाके हम देखेंगे कि आने वाले दिनों या हफ्तों में Ethereum की वैल्यूज़ और इसकी कीमतों को हम कहाँ तक देख रहे हैं और शॉर्ट टर्म ट्रेडर्स के लिए अपॉर्चुनिटीज़ को हाईलाइट करने की भी कोशिश करेंगे। अच्छा, नए ट्रेडर्स प्राइस चार्ट्स को लेके बड़ा घबराते हैं, अवॉइड करते हैं प्राइस चार्ट्स को और चार्ट रीडिंग को और इस स्किल को सीखने से you know इनकी जान जाती है। नॉर्मली जो मैक्रो और माइक्रो लेवल पे फंडामेंटल न्यूज़ और नंबर्स आ रहे होते हैं उन्हीं के ऊपर फोकस करते हैं। देखिए, investing अगर आपने करनी है तो फिर जियोपॉलिटिकल सिचुएशन मैक्रो लेवल के ऊपर दुनिया में क्या हो रहा है, you know जो इकोनॉमिक डेटा और नंबर्स हैं इनको समझना जानना इंपॉर्टेंट है आपके लिए और इनको फॉलो करते हुए लॉन्ग टर्म investing अगर आपने किसी भी एसेट में करनी है, स्टॉक मार्केट में काम करना है आपने, उसमें वो आपके लिए फ़ायदेमंद होती है। लेकिन जहाँ तक बात है शॉर्ट टर्म trading की, अब शॉर्ट टर्म trading में मिसाल के तौर पे कोई ऐसा इवेंट आपको देखने को या सुनने को मिला है कि जिसके नतीजे में आपको लगता है कि गोल्ड की कीमतें ऊपर जाएंगी, ठीक है, आपने एक परसेप्शन अपना बना लिया और वो जो इवेंट होने वाला है या कोई भी इकोनॉमिक डेटा नंबर आने वाला है उसको जो ट्रांसलेट आपने किया उसकी ट्रांसलेशन आपको बता रही है कि अच्छा गोल्ड की वैल्यू ऊपर जाने वाली है या bitcoin की वैल्यू ऊपर जाने वाली है। ये चीज़ याद रखें कि आप इन मार्केट्स में ट्रेड कर रहे होते हो लेवरेज के साथ, कि जिसके लिए आपको स्टॉप प्लेसमेंट चाहिए, आपको टेक प्रॉफिट टारगेट चाहिए। ये जो entry price, stop placement, take profit target किसी भी माइक्रो मैक्रो लेवल के फंडामेंटल के होने के बावजूद प्राइस चार्ट की ज़रूरत आपको पड़ती है ये काम करने के लिए कि आपको आपकी ट्रेड का स्टॉप लॉस, स्टॉप प्लेसमेंट मिल जाए, आपको टेक प्रॉफिट टारगेट मिल जाए और आपकी बेसिकली एक प्रॉपर ट्रेड बने और ट्रेड सेट हो। गलती यहाँ पे आप लोग ये करते हो कि आप लोग ट्रेडर से ज़्यादा इकोनॉमिस्ट बनने की कोशिश करते हो। आप लोग, आपको लगता है कि trading एक टॉक शो है कि जिसके अंदर आपने इकोनॉमी के ऊपर अपना ओपिनियन देना है और वो ओपिनियन अगर ठीक साबित हो गया, आपने कहा देखा मैंने कहा था ना मार्केट ऊपर जाएगी, ऊपर गई। नहीं, मार्केट ऊपर जाके भी आपका अकाउंट फाड़ सकती है अगर आपका स्टॉप प्लेसमेंट ठीक नहीं है, बिकॉज आपके उस इकोनॉमिक न्यूज़ को सुनने और उस पर एक्ट करने के बाद अगर आपका परसेप्शन ठीक भी है तो मार्केट ने सीधी लाइन में ऊपर नहीं जाना, बल्कि नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर करते हुए इवेंचुअली उसने एक अपसाइड मूव जनरेट करनी है। तो आपको उस अपसाइड मूव का क्या फ़ायदा अगर आपका स्टॉप खा गई मार्केट, ठीक है। तो इसके लिए प्राइस चार्ट की आपको बड़ी ज़रूरत पड़ती है और यही काम मैं अपनी वीडियोस के अंदर स्क्रीन शेयर करके बाकायदा प्राइस चार्ट की अंडरस्टैंडिंग आपको देने की कोशिश कर रहा होता हूँ। एंड पे कंटेंट पसंद आए वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कीजिएगा। विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम आए चले चलते हैं Ethereum मार्केट के प्राइस चार्ट पे।
चलिए जी, Ethereum मार्केट का वीकली प्राइस चार्ट अपनी स्क्रीन पे आप लोग देख रहे हैं और यहाँ पे एक साइडवेज एनवायरनमेंट काफ़ी अरसे से आपको नजर आ रहा है। इससे पहले कि हम साइडवेज एनवायरनमेंट को डिस्कस करें, एक और चीज़ मैंने यहाँ पे आपसे आपको बतानी है। नवंबर 2021 से ये गिरती हुई कीमतें आपको नजर आ रही हैं कि जिसमें मार्केट ने ये हाई प्लेस किया, उसके बाद मार्केट ने ये लो प्लेस किया, उसके बाद मार्केट ने ये हाई प्लेस किया, उसके बाद मार्केट ने ये लो प्लेस किया, उसके बाद ये हाई प्लेस किया। आप देखें एक स्ट्रक्चर यहाँ पे हमें नजर आ रहा है कि जहाँ पे हर हाई पिछले हाई से नीचे है, हर लो पिछले लो से नीचे है और most recent lower high swing resistance area ये वाला पर्टिकुलर लेवल पर पड़ता है कि इस लेवल को मार्केट ने अपसाइड के ऊपर ब्रेक करके यहाँ पे एक ऐसा हाई भी बना दिया हुआ है जो पिछले हाई से नीचे नहीं बल्कि ऊपर है। यानी ये अगर हाई नंबर टू है और ये हाई नंबर वन है तो high number two high number one से ऊपर होके ये जो स्ट्रक्चर एक बना हुआ था जिसके अंदर हर हाई पिछले हाई से नीचे यानी लोअर हाईज का और हर लो पिछले लो से नीचे यानी कि लोअर लोज का, इस स्ट्रक्चर को मार्केट ने सक्सेसफुली यहाँ पे इनवैलिडेट करके ब्रेक कर दिया है। और मार्केट अब बिल्कुल इस रेड लाइन 2150 ये वाला लेवल जो कि इस बेरिश ट्रेंड नवंबर 2021 के बाद पहली दफ़ा पिछले हाई से ये वाला हाई ऊपर बन गया, इसी एरिया के नीचे जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ 24 नवंबर तकरीबन दोपहर तीन बजे आप देखें मार्केट बिल्कुल इस रेड लाइन के नीचे ट्रेड हो रही है और यहाँ पे एक मल्टीपल इनसाइड बार पैटर्न बन रहा है। कैंडल तीन कैंडल्स कैंडल की एक ऐसी शक्ल, कैंडल्स की एक ऐसी शक्ल बन रही है कि जो बेसिकली अगर अपसाइड के ऊपर ब्रेक होती है तो ना सिर्फ ये लेवल ब्रेक होगा बल्कि ये कैंडल्स की शक्लें जो कि एक पोटेंशियल बाइंग ब्रेकआउट सिग्नल हो सकता है वो भी अपसाइड के ऊपर ब्रेक होके ये पहले वाला बेरिश ट्रेंड खत्म होकर एक नया बुलिश ट्रेंड मार्केट में आ जाएगा। अब यहाँ तक आप रुक जाएं और ये जो मैंने आपको बताया है इस मार्केट के एनवायरनमेंट को वीकली प्राइस चार्ट पे मैंने you know जैसे स्मार्ट मनी कॉन्सेप्ट में बोलते हैं ना चेंज ऑफ कैरेक्टर, तो उस पर्सपेक्टिव से मैंने ये चीज़ आपको समझाई है। लेकिन अब साइडवेज मार्केट को भी हमने डिस्कस करना है कि काफ़ी अरसे से तकरीबन पिछले एक साल से जो साइडवेज एनवायरनमेंट है वो भी अपसाइड पे ब्रेक होने वाला है। कैसे, चार्ट को मैं क्लियर करूंगा, आप देखेंगे ये साइडवेज रेंज एक मार्केट ने ब्रॉडर बड़ी रेंज बनाई जिसकी अपर एक्सट्रीम ये थी, जिसकी लोअर एक्सट्रीम तकरीबन ये थी, और मार्केट इस रेंज की अपर एक्सट्रीम को यहाँ पे टेस्ट कर रही है और अपर एक्सट्रीम को टेस्ट करके मल्टीपल इनसाइड बार पैटर्न बना रही है। ये वाला हफ्ता भी एक्टिव है, आज फ्राइडे है, ये कैंडल जिसके ऊपर मेरे माउस का कर्सर है ये इस हफ्ते यानी अगले हफ्ते मंडे को क्लोज होगी। इसकी क्लोजिंग के बाद अगर मार्केट अपसाइड पे ब्रेक करती है तो तीन काम होंगे यहाँ, तीन काम याद कर लो, तीन काम होंगे। पहला काम ये होगा कि ये वाला जो मार्केट ने ये नवंबर 2021 के बाद जितने भी मार्केट ने हाई प्लेस किए हर हाई पिछले हाई से नीचे था, था ठीक है। पहली दफ़ा ये हाई प्लेस हुआ यहाँ पे, कब प्लेस हुआ? अप्रैल मई 2023 में, जो पिछले हाई से ऊपर निकल गया। ये हाई नंबर टू है, ये हाई नंबर वन है, high number two high number one से ऊपर निकल गया। अगर ये अपसाइड पे लेवल ब्रेक होता है तो पहला काम ये होगा कि ये वाला हाई जो नवंबर 2021 के बाद पहली दफा पिछले हाई से नीचे नहीं बल्कि ऊपर है, ये भी अपसाइड पे ब्रेक होके पहले वाला बेरिश ट्रेंड ऑफिशियली खत्म होकर उसके ऑपोजिट डायरेक्शन में नया बुलिश ट्रेंड ऑफिशियली कंफर्म होगा। एक काम ये होगा। दूसरा काम ये होगा, ये जो साइडवेज रेंज पिछले एक साल से बनी हुई है, इस साइडवेज रेंज की अपर एक्सट्रीम जो कि एक की रेजिस्टेंस एरिया है वो भी ब्रेक हो जाएगा, horizontal static resistance area upside पे ब्रेक हो जाएगा, ये भी एक बुलिश साइन है। तीसरा काम ये होगा कि इसी रेजिस्टेंस एरिया के नीचे ये जो मल्टीपल इनसाइड बार पैटर्न है कि जो एक इनडिसीजन पैटर्न है, यानी ऐसी कैंडल की शक्लें हैं जो कि इनडिसीजन शो कर रही हैं मार्केट के अंदर कि जिस भी डायरेक्शन में ये पैटर्न ब्रेक होगा उसी डायरेक्शन में जो है वो एक्सपेक्टेड होगा कि प्राइस एक मूव स्टार्ट करेगी और आइडियली इस पैटर्न को उसी डायरेक्शन में ब्रेक होना चाहिए कि जिस डायरेक्शन में इस पैटर्न के बनने से पहले वाला शॉर्ट टर्म मोमेंटम या ट्रेंड हो जो कि बुलिश है। तो अगर अपसाइड पे ब्रेक होता है तो ये वाला पैटर्न भी बुलिश साइड के ऊपर ट्रिगर हो जाएगा। तो वीकली प्राइस चार्ट पे तीन ऐसे इवेंट्स होंगे कि जो इतना ज़बरदस्त थ्रस्ट मार्केट को अपसाइड पे दे सकते हैं कि ऑल द वे पहली रेजिस्टेंस मार्केट को पैंतीस सौ डॉलर से ऊपर नहीं मिलेगी and that could be an amazing amazing beautiful trade for short term traders जो कि इसके ऊपर काम करना चाहते हैं। इसी एनवायरनमेंट को उठा के डेली प्राइस चार्ट पे लें। अब अक्सर लोग कहते हैं ऑन भाई शॉर्टर टाइम फ्रेम पे हमने कैसे काम करना है, हायर टाइम फ्रेम को हमने डिस्कस करके उस पर बात करके शॉर्टर टाइम फ्रेम पे ऐसे जाना है आपने शॉर्टर टाइम फ्रेम पे। जैसे वीकली प्राइस चार्ट के एनवायरनमेंट को हमने स्टडी कर लिया, अंडरस्टैंड कर लिया कि वीकली के ऊपर क्या गेम हो रही है, इसी चीज़ को उठा के हम डेली प्राइस चार्ट पे जाके वीकली प्राइस चार्ट पे जो हमने आइडिया बिल्ड किया है उसी आइडिया के ऊपर डेली प्राइस चार्ट के ऊपर जाके एंट्रीज को ढूंढने की कोशिश करेंगे। अब अगर आपने एंट्री फोर आवरली प्राइस चार्ट पे ढूंढनी है तो यही काम आप डेली प्राइस चार्ट पे करके फोर आवरली प्राइस चार्ट पे डेली प्राइस चार्ट के आइडिया को लेके जाके फोर आवरली प्राइस चार्ट पे जाके एंट्रीज ढूंढोगे। डेली प्राइस चार्ट पे चलो, डेली प्राइस चार्ट के ऊपर जनाब ये वाला जोन है, आप देखें बड़ा ज़बरदस्त रेजिस्टेंस एरिया और मार्केट इस लेवल को अपसाइड के ऊपर सस्टेन कर रही है। ये बेसिकली एक पूरा बैंड है और डेली प्राइस चार्ट के ऊपर हमारे पास जो रेलेवेंट एरियाज हैं ये मैंने यहाँ पे लेवल्स मार्क कर लिए। Now what you have to do, literally दो सिनारियोज डेली प्राइस चार्ट पे। नंबर वन सिनारियो, अगर मार्केट आपको डाउन साइड के ऊपर उन्नीस सौ डॉलर्स पे पुल बैक देती मिलती है और इस पर्टिकुलर लेवल पे कैंडल की कोई ऐसी शक्ल बने, ये वाला लेवल है और ये वाला लेवल है, ये दो बेसिकली जोन है अठारह पचास और उन्नीस सौ, इस जोन के अंदर कैंडल की अगर मार्केट सॉरी इस जोन में कैंडल की ऐसी शक्ल बनाती मार्केट नजर आए जो कीमतों के दोबारा से उठने का क्लू दे रही है, बाय करना चाहिए। दूसरा इक्कीस पचास का रेजिस्टेंस एरिया अगर मार्केट अपसाइड पे डेली प्राइस चार्ट पे ब्रेक कर देती है तो ये वो लेवल होगा जहां पे आइडियली अगर इनसाइड बार या मल्टीपल इनसाइड बार कैंडल पैटर्न आ जाता है, यानी कैंडल्स की ऐसी शक्लें जो ब्रेकआउट trading strategy को आपको इस्तेमाल करते हुए आप उनको ट्रेड कर सकें, यहाँ पे आ जाती हैं तो बाय स्टॉप के साथ ब्रेक अपसाइड पे ट्रेड करना चाहिए। अगेन ये जो अपसाइड मूव Ethereum मार्केट की स्टार्ट हो रही है, दो ऑप्शन है, या तो ब्रेकआउट trading strategy को यूज करते हुए हायर कीमतों से ही ऑन बोर्ड हो जाओ या फिर पुल बैक पे ऑन बोर्ड हो। पुल बैक पे ऑन बोर्ड होने के लिए आपको रेलेवेंट सपोर्ट एरियाज पे मार्केट का डीपर पुल बैक चाहिए। हायर कीमतों से ऑन बोर्ड होने के लिए यहाँ पे आपको कैंडल्स की कोई ऐसी शक्लें शक्लें चाहिए जो मजीद कीमतों के अपसाइड पे जाने का आपको क्लू दे रही हैं। और अगर इन दोनों में से कोई भी इवेंट मार्केट के अंदर होगा तो नेक्स्ट मेरी Ethereum मार्केट से रिलेटेड वीडियो के अंदर मैं आपके लिए इसकी अपडेट लेके आऊँगा। लेकिन ऑब्वियसली यूट्यूब, Facebook, टिकटॉक के ऊपर ये जो वीडियोस हम बना रहे होते हैं, इन वीडियोस के बनाने में टाइम लगता है, उसके बाद इनको पोस्टिंग में टाइम लगता है। रियल टाइम मार्केट अपडेट अगर आप चाहते हैं हर कैंडल की, उसके लिए अपनी स्क्रीन पे मेरा डिस्कॉर्ड ग्रुप देख रहे हैं जहाँ पे हर मार्केट का डेडिकेटेड एक चैनल है, जैसे अपनी स्क्रीन पे अभी Ethereum मार्केट का चैनल आप देख रहे हैं। और पूरे ग्रुप में आपको एडवांस लेवल पे trading कोर्स भी मिलेगा। डेली बेसिस के ऊपर हम you know different trading markets जिनमें forex, stocks, crypto, commodity markets हैं, उनके सिग्नल्स भी आपको दिए जाते हैं और रोजाना लाइव स्ट्रीम्स होते हैं जिनके जिनका हिस्सा बन के आप रेगुलर मार्केट वीडियो अपडेट हासिल कर सकते हैं। ग्रुप ज्वाइनिंग प्रोसेस बहुत आसान है। आपने हमारी Official Website Syed Aun dot com पर जाके trading कोड्स एंड सिग्नल्स की टैब पे क्लिक करके इस पेज की इन्फॉर्मेशन को फॉलो करके you can become a part of my trading and learning group. अगर आज के कंटेंट ने आपके वक्त में वैल्यू ऐड की हो, वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कीजिएगा। अपना ख्याल रखें, मुझे इजाज़त दें, अल्लाह हाफ़िज़।